हेलो दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले फेसबुक का अकाउंट हम परमानेंटली डिलीट कैसे करेंगे, इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो मैं अपना फेसबुक जो भी अकाउंट है मैं आपको एक डिलीट करके दिखा देता हूँ लाइव प्रूफ। तो ये देखिए मेरा कुछ ऐसा फेसबुक अकाउंट है। ओके, मैं पहला प्ले स्टोर के ऊपर जाऊँगा, वहाँ पे देखूँगा कि मेरा फेसबुक का अकाउंट अपडेट हो चुका है या नहीं। तो मैं इसको होम बटन पे क्लिक करके प्ले स्टोर के ऊपर क्लिक करूँगा, यहाँ पर फेसबुक का सर्च करो एफ बी। ये देखिए ये जो अकाउंट है एफ बी, ये मैंने इसको अपडेट करना है। आपको फर्स्ट में आपका फेसबुक अकाउंट अपडेट करना है, उसके बाद ही आपके फ़ोन में उसको रिमूव कर लेना है। ओके, क्योंकि क्या होता है जो आप भी फीचर्स आए नए नए डिलीट करने के वो आपको मिल जाएगा। ये देखिए मैंने मेरा फेसबुक अकाउंट अपडेट किया, इसके बाद इसको मैं ओपन कर लूँगा। ओके, तो मैं मेरे फेसबुक अकाउंट के ऊपर जाता हूँ, यहाँ से मेरा फेसबुक अकाउंट ओपन कर लेता हूँ। ये मेरा फेसबुक अकाउंट ओपन हो चुका है। यहाँ पे आपको थ्री बिंदु जो दिखाई दे रहे हैं उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। आपको ऊपर वाले जो सेटिंग वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे कुछ इतना ये नहीं करना है, स्क्रॉल भी नहीं करना है। आपको ऊपर देखिए, ऊपर के साइन में ही आपको जो तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे प्राइवेसी वगैरह, ये जो देखिए इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये जो आपको फर्स्ट वाले जो दिखाई दे रहे हैं उसके ऊपर ही आपको क्लिक कर लेना है। ये देखिए जो ब्लू लाइन दिखाई दे रही है उसके ऊपर क्लिक करने के बाद ऐसा कुछ इंटरफेस ओपन हो जाएगा। फिर से आप जो भी मैं बोल रहा हूँ वो ध्यान से सुनिए, उसके बाद ही आपका फेसबुक अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। ओके, आपको उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका ये जो अकाउंट है, ये देखिए आपके सामने मेरे फेसबुक के दो अकाउंट है। ओके, फेसबुक के दो अकाउंट है, उसमें से मुझे कौन सा डिलीट करना है वहाँ भी आपको दिखाई देगा। ओके, तो देखिए मैंने ये यहाँ पे जो प्राइवेट लिखा है उधर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर पूरी मेरे फेसबुक की हिस्ट्री डिटेल्स दिखाई देगी, मेरी जन्मतिथि, मेरा नाम, मेरे पासवर्ड, ये जो है मेरे मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको पर्सनली दिखाई देगी। उसके नीचे जो आपको दिखाई दे रहा है ये ये देखिए अकाउंट ओनर जो कॉन्टैक्ट दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको कंट्रोल वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए ऐसा कुछ इंटरफेस ओपन हो जाएगा। Okay, account ownership and control, ये देखिए आपके सामने ये जो सेकंड नंबर वाला था उसके ऊपर आपको क्लिक करने के बाद यहाँ पे चूज़ कर लेना है आपको कौन सा अकाउंट आपको डिलीट कर लेना है। तो मैं चूज़ कर लेता हूँ फर्स्ट वाला जो अकाउंट है मेरा Anand S Palekar का, इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर क्लिक कर लेगा, ये देखिए फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है उसके ऊपर मैं फेसबुक का अकाउंट है उसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। तो आपको परमानेंटली डिलीट करना है या आपको टेम्परेरी फ़ोन का आपका Facebook Acount Delete करना है। तो यहाँ पे आपको परमानेंटली डिलीट करना होगा तो आपको सेकंड वाला नंबर है उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और आपको सिर्फ आप भी के कुछ टाइम के लिए आपको डिलीट कर लेना है। तो ये फर्स्ट वाला है, तो मैं परमानेंटली डिलीट कर लेता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक कर लूँगा। यहाँ पे आपको पूछेगी आपका रीज़न क्या है कि आप क्यों डिलीट कर रहे हो। यहाँ से आप कंटिन्यू भी कर सकते हो, बट मैं इधर फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज़ कर लेता हूँ। आपको एग्जांपल के लिए यहाँ पे दिखा सकता हूँ कि उनको कुछ तो रीज़न देना पड़ेगा, इसके लिए मैंने फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज़ कर लेता हूँ। यहाँ से मैं उसको कंटिन्यू कर देता हूँ। कंटिन्यू करने के बाद देखिए आपको टाइम सेपेट ऑन फेसबुक या ऐसा कुछ ऑप्शन दिखाई देगा। इसके ऊपर आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर लेंगे, आपको पूरी जानकारी आप पढ़ सकते हो यहाँ पे। इसको करने के बाद आपको ये देखिए कुछ आप फेसबुक में आपके जो भी वीडियो फ़ोटोज़ या कुछ आपकी गैलरी में आपको डाउनलोड करना होगा फेसबुक का, तो यहाँ से भी आप उसको डाउनलोड कर सकते हो आपका Facebook Acount Delete होने से पहले। ओके, यहाँ से भी आप कुछ भी डाउनलोड कर सकते हो। फिलहाल मुझे कुछ डाउनलोड नहीं करना है, इसके लिए मैं इसको थोड़ा स्क्रॉल कर लेता हूँ। स्क्रॉल करने के बाद मैं इसको कंटिन्यू पे कर कंटिन्यू ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। ओके, ये देखिए मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे मुझे कुछ डाउनलोड करना नहीं है। ओके, इसके ऊपर मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। ओके, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद ये देखिए मेरे सामने मुझे मेरे व्हाट्सअप का पासवर्ड पूछ रहे हैं। यहाँ पर मैं कोई भी मेरा एक पासवर्ड, जो भी पर्सनली मेरा पासवर्ड है वही मैं इधर क्लिक करूँगा। और आपको जानकारी के लिए बता देता हूँ, इतना करने के बाद आपको 30 दिन तक इस फेसबुक अकाउंट पे लॉगिन नहीं होना है। अब अगर आप फेसबुक अकाउंट पर इसको डिलीट करने के बाद भी 30 दिन का समय आपके पास होता है, उस 30 दिनों के बाद आप फेसबुक पे अकाउंट पे आ जाओगे तो ये रिमूव या डिलीट नहीं होगा। आपको आपका फेसबुक नंबर डालने के बाद, अकाउंट नंबर डालने के बाद ये आपको लॉगिन होने के बाद ऐसे ही कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। Thank you to watching. जय हिंद, वंदे मातरम।